नमस्ते साथियों, आप लोग कैसे हैं? आप लोग स्वस्थ हैं, अच्छे हैं? तो हम लोग डेली यहाँ पे बिहार शिक्षक भर्ती से एग्जाम से रिलेटेड डेली हम लोग इस चैनल पर प्रैक्टिस प्रश्नों को कर रहे हैं। तो जितने भी अभ्यर्थी, शिक्षकगण, मित्रगण, आप लोग फेज थ्री का एग्जाम देना चाहते हैं और उसका एग्जाम मार्च में भी होगा, तो आप लोग बेहतर से बेहतर तैयारी कीजिए, बेहतर से बेहतर तैयारी करने की ज़रूरत है। तो आइए हम लोग अपने प्रश्नों को स्टार्ट करते हैं यहाँ पे इस चैनल पर। डेली हम लोग प्रश्न करते हैं, पचास प्रश्न करते हैं और जो भी प्रश्न लाते हैं आप लोगों के लिए वह बहुत सारी बुकों का निचोड़ होता है। तो छः से बारह के लिए ये जो क्लास हो रही है डेली, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एस सी ई आर टी और NCERT लेवल के प्रश्न हम लोग डेली प्रैक्टिस कर रहे हैं प्रश्नों को। ओके, तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। प्रश्न पहला देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं जो पहला प्रश्न है कि कंप्यूटर फाइल नाम एक्सटेंशन, जिसका दिया गया एक्सटेंशन दिया है I N F, को संदर्भित करती है। तो ये जो संदर्भित करती है यह स्थापना फाइल को संदर्भित करती है। यह किस फाइल को संदर्भित करती है? तो स्थापना फाइल को संदर्भित करती है। अब ध्यान में आप लोग रखिएगा कि जो कंप्यूटर में भाषा होते हैं वह कोड के रूप में लिखे जाते हैं। कंप्यूटर में जो भाषा होते हैं वह किस रूप में लिखे जाते हैं? तो वह कोड के रूप में लिखे जाते हैं। कैस, किस तरह कोड होता है? जैसे यहाँ पे एक वर्ड देते हैं जी यू एम पी, गम्प हो गया। अगर इसको कंप्यूटर जो है अपनी भाषा में किस प्रकार लिख सकता है? तो जे एम पी लिख सकता है। किस तरह लिख सकता है? जे एम पी लिख सकता है। जैसे एडिशन की बात करें, A double D I T I O N, इस तरह हो गया। तो अगर इसको कंप्यूटर अपनी भाषा में किस तरह लिख सकता है दोस्तों? तो इसको कंप्यूटर अपनी भाषा में ए डबल डी लिख सकता है। तो यह भी ध्यान में रखिएगा कि जो कंप्यूटर होते हैं उसकी जो भाषा होती है उसको कोड के रूप में लिखा जाता है। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न जो दूसरा नंबर, यहाँ पे जो दूसरा नंबर प्रश्न है कि वह संभावित परिवर्तन क्या है जिसे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश भारतीय बागवानी में घटित करेंगे। तो देखेंगे जो यहाँ पे प्रत्यक्ष विदेशी निवेश दिया गया है वह हो जाएगा उर्वरक और संकर बीजों के उपयोग में वृद्धि, उर्वरक और संकर बीजों के उपयोग में वृद्धि हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोग 50 प्रश्न करिए करेंगे। आप लोग के पास जो भी ग्रुप लिंक होंगे, जो भी ग्रुप होगा आप लोगों के पास, उसमें इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा और एक लाइक जरूर बनता है उसको भी जरूर करिएगा। देखिए प्रश्न तीसरा, क्योंकि हमने जो फेज वन और फेज टू की जो भी तैयारी कराए हैं इस चैनल पर, शिक्षकगण बहुत सारे मित्रगण हमारे हैं जुड़े थे, उनके द्वारा इस बार रिजल्ट जो है बहुत अच्छा उनका रिजल्ट हुआ है और वे जो है अपने जो उनका स्कूल भी मिल गया है उसमें जाकर पढ़ाते हैं। तो कुछ प्राथमिक टीचर भी जो थे इसमें शामिल थे, उनके द्वारा मैसेज भी आया था, कॉल भी आया था कि सर आपके द्वारा जो भी चीज़ जानकारी दी गई थी, पढ़ाया गया था, हम लोग उसको अच्छे तरीका से गहन से मन लगाकर पढ़े थे और हम लोग का आज सिलेक्शन हो गया है। तो ये बहुत उस समय हमको खुशी मिला था। तो आप लोग भी फेज थ्री की तैयारी करना चाहते हैं तो इस चैनल से जुड़ जाइए और अपनी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि आपके पास अब टाइम नहीं है। तीसरा नंबर जो प्रश्न देखिए कह रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण पृथ्वी की सतह का औसत तापमान कितना दर से बढ़ जाता है। तो बात करेंगे तो यहाँ पे ए ऑप्शन को टिक करेंगे जीरो दशमलव पाँच डिग्री प्रति वर्ष। मतलब यहाँ पे जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है इसकी वजह से जो पृथ्वी का टेम्परेचर है, तापमान है, वह हमेशा एक साल में मतलब प्रति वर्ष में जीरो दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस की वृद्धि देखी जा रही है। मतलब हमेशा ये बढ़ता जा रहा है। कितना डिग्री सेल्सियस? तो जीरो दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस। ओके, आगे देखिए प्रश्न चौथा। चौथा प्रश्न है कि खाई जा सकने वाली, यहाँ पे जो दिया गया है खाई जा सकने वाली कुछ स्वादिष्ट मछलियां विलुप्त होने के खतरे के बाहर है। क्यों? मतलब अगर खा हम लोग जो मछली को खाते हैं, स्वादिष्ट मछली को, अब वह विलुप्त होने के खतरे से बाहर है। क्यों? क्योंकि समुद्र का स्तर जो हो रहा है वह बढ़ जा रहा है। समुद्र का पानी के स्तर बढ़ जाने से मानव जो है मछलियों का शिकार करना कम कर दे रहे हैं, जिससे मछलियों की संख्या में कमी नहीं आती है। ठीक है, तो इसी के कारण हो सकता है कि समुद्र के स्तर का बढ़ जाना हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न पांच नंबर। यहाँ पे जो पांच प्रश्न है कि मुंह में रखी रोटी कुछ समय पश्चात मीठी प्रतीत होने लगती है, क्योंकि रोटी, हम लोग रोटी खाते हैं, रोटी जब भी हम लोग मुंह में लेते हैं तो कुछ समय के बाद हम लोग को मुंह में मीठापन आने लगता है रोटी के वजह से। ऐसा क्यों होता है, सोचे हैं आप लोग कभी? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि स्टार्च जो है लार में मिलकर शर्करा में परिवर्तित हो जाता है। शर्करा मतलब मालूम है चीनी होता है, ठीक है। तो स्टार्च जो है लार में मिलकर शर्करा में परिवर्तित हो जाता है, जिसकी वजह से जो रोटी होती है वह मीठी प्रतीत मतलब मीठी फीलिंग होती है हम लोग को खाने में। ओके, आगे देखिए प्रश्न छह नंबर, ध्यान से देखिएगा प्रश्न छह नंबर प्रश्न है कि एक किसान अदरक और हल्दी की खेती अपने खेतों में करना चाहता है, करा, करा नहीं अभी करना चाहता है, सोच रहा है। आप उसे उनके उगने उगने के लिए क्या उपयोग करने की सलाह देंगे? यह अच्छा सा प्रश्न है, उपयोग करने के लिए। यहाँ पे उगने दिया गया है, यहाँ पे गलत दिया गया। आप उसे आप उसे उगने के लिए मतलब उसको उगाने के लिए, जो अदरक है और हल्दी है उसको उगाने के लिए आपके द्वारा क्या सलाह दिया जाएगा? आपके द्वारा ये सलाह दिया जाएगा कि उनके राइजोजोम को अक्ष कलियों के साथ उपयोग मिलाए। उनके जो राइजो राइजोजोम है, यहाँ पे जो अदरक के और हल्दी के, उनके जो कलियां हैं उसको उपयोग में लाएं, तब जाकर यह सही होगा। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न सेवन। सेवन जो प्रश्न है यहाँ पे कि बिल्ली स्तनपायी वर्ग से संबंधित रखती है। बिल्ली स्तनपायी वर्ग से संबंधित रखती है, ऐसा क्यों रखती है? ये ऑप्शन सही करेंगे, क्योंकि यह अपने बच्चों को जन्म देती है, यह अपने बच्चे को जन्म देती है और उनको अपना दूध पिलाती है, क्योंकि जो यहाँ पे बिल्ली है यह स्तनधारी जीव मानी जाती है, ठीक है, जो अपने बच्चों को जन्म देती है। आगे देखिए प्रश्न आठ नंबर, यहाँ पे जो आठ नंबर प्रश्न है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? कौटिल्य के जो अर्थशास्त्र है उस पर किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो यहाँ पे देखेंगे बी ऑप्शन सही होगा, राजनीतिक नीतियां। जो राजनीतिक नीतियां है कौटिल्य ने अपने शास्त्र, अपने द्वारा रचित जो अर्थशास्त्र है मौर्य वंश की सहायता से, किसकी सहायता से? तो मौर्य वंश के राजनीतिक पहलुओं पर व्याख्या की है। कौन? तो कौटिल्य। ओके, आगे देखिए प्रश्न नौ पे चलते हैं। नौ जो प्रश्न है कि वर्षा ऋतु के दौरान, वर्षा ऋतु के दौरान आकाश में बिजली पहले दिखाई देती है और तत्पश्चात गर्जन सुनाई देती है, ऐसा क्यों होता है? सोचे हैं आप लोग? तो ऐसा इसलिए होता है साथियों कि प्रकाश की गति ध्वनि की गति से अधिक होती है। प्रकाश की गति जो होती है वह ध्वनि की गति से अधिक होती है, इसलिए ऐसा हम लोग को लगता है। ठीक है, तो ये विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को जितना हो सके आप लोग शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। ओके, आगे देखिए प्रश्न दस पे, यहाँ पे जो दस नंबर प्रश्न है कि सल्फर को प्राकृतिक रबड़ के साथ मिलाने के फलस्वरूप रबड़, सल्फर को प्राकृतिक रबड़ के साथ मिलाने के फलस्वरूप जो रबड़ होते हैं वह कठोर और कम लचकदार बन जाते हैं, वह कठोर और कम लचकदार बन जाते हैं। ये ऑप्शन सही होगा। ओके, ग्यारह देखिए प्रश्न, ग्यारह जो प्रश्न है कि दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? तो दिल्ली जो है भारत की राजधानी उन्नीस सौ बारह में बनी थी। कब बनी थी दिल्ली भारत की राजधानी? तो उन्नीस सौ बारह में बनी थी। बारह देखिए प्रश्न, बारह जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल आमाशय रस में रहता है? कौन सा अम्ल जो होता है आमाशय रस में रहता है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जिसको HCl कहा जाता है, इसका सूत्र है HCl, ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है आमाशय में रहता है। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न हम लोग चलते हैं तेरह नंबर प्रश्नों को ध्यान से देखिए। कह रहा है तेरह नंबर प्रश्न है कि निम्नांकित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है? निम्नांकित में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों विकल्प नहीं दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे उत्पाद शुल्क दिया गया है। अगर हम लोग बी ऑप्शन की बात करेंगे तो यहाँ पे बी ऑप्शन में देख सकते हैं अपना से बिक्री कर लेते हैं, बिक्री कर कर लेते हैं। ठीक है, और डी ऑप्शन में कर लेंगे हम लोग इनमें से कोई नहीं, नन कर लीजिए। तो यहाँ पे करें कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है, तो प्रत्यक्ष कर की बात करेंगे तो इसमें से कोई भी ऑप्शन जो है नहीं लग रहा है कि प्रत्यक्ष कर हो जाएगा, ना उत्पाद शुल्क, बिक्री कर और सीमा शुल्क, यह जो है प्रत्यक्ष कर नहीं है। ये कौन सा कर है? तो यह अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आते हैं। ओके, जैसे उत्पाद शुल्क हो जाएगा, सीमा शुल्क होगा, ये केंद्र सरकार के द्वारा लाए जाने वाले अप्रत्यक्ष कर हैं। और जो बिक्री कर है ये राज्य सरकार के लाए जाने वाला अप्रत्यक्ष कर है। तो ध्यान में जरूर रखिएगा, उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क ये केंद्र सरकार के द्वारा लाया गया अप्रत्यक्ष कर है, और जो बिक्री कर है, बिक्री कर ये राज्य सरकार के द्वारा गया लाया गया अप्रत्यक्ष कर है। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न चौदह प्रश्न एक, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के लिए विदेशी मुद्रा अर्जित करता है? भारत के लिए विदेशी मुद्रा अर्जित करता है, तो यहाँ पे डी ऑप्शन को सही करेंगे, रत्न और आभूषण, रत्न और आभूषण। आगे देखिए प्रश्न पंद्रह, यहाँ पे जो पंद्रह प्रश्न है कि पानी को बर्फ में परिवर्तित करने के लिए किस तापमान की जरूरत होती है? तो ए ऑप्शन को हम लोग ठीक करेंगे, जीरो डिग्री सेल्सियस होना चाहिए, क्योंकि जीरो डिग्री सेल्सियस पर पानी जो होता है वह बर्फ में कन्वर्ट हो जाता है, परिवर्तित हो जाता है। और 100 डिग्री सेल्सियस पर यह क्या होता है, पानी उबलने लगता है। ओके, तो ध्यान में जरूर रखिएगा आप लोग। आगे देखिए सोलह, सोलह प्रश्न है कि भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक जो चाय निर्यात के लिए मुख्य आउटलेट है, मुख्य आउटलेट है। सुंदर सा प्रश्न है, तो कोचीन हो जाएगा। चाय के लिए जो चाय निर्यात के लिए मुख्य आउटलेट जो है वह हो जाएगा कोचीन। ओके, आगे देखते हैं प्रश्न हम लोग। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पे जो सत्रह नंबर प्रश्न है, सत्रह नंबर जो प्रश्न है कि बास्केटबॉल के बास्केटबॉल के खेल में प्रत्यक्ष पक्ष पर प्रत्येक पक्ष पर कितने खिलाड़ी होते हैं? तो पांच होते हैं। प्रत्येक पक्ष पर कितने खिलाड़ी होते हैं? तो पांच होते हैं। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न, अगला प्रश्न है अठारह, हिंदुस्तान शिपयार्ड कहाँ स्थित है? तो ये विशाखापत्तनम में स्थित है। हिंदुस्तान शिपयार्ड जो कहाँ पे स्थित है? तो ये विशाखापत्तनम में स्थित है। ओके, बहुत अच्छे लग रहे होंगे प्रश्न। उन्नीस देखिए प्रश्न करे कि सत्य के साथ मेरा प्रयोग पुस्तक के लेखक कौन है? सत्य के साथ मेरा प्रयोग पुस्तक के लेखक कौन है? तो एम के गांधी है। इस पुस्तक के राइटर कौन हो जाएंगे? तो इस पुस्तक के राइटर सत्य के साथ मेरा प्रयोग एम के गांधी हो जाएंगे। ओके, आगे देखिए प्रश्न, और अगला प्रश्न है बीस है कि सियाचिन क्या है? तो सियाचिन जो है एक प्रकार का हिमनद है। सियाचिन जो है एक प्रकार का हिमनद क्षेत्र है जो जम्मू कश्मीर में स्थित सबसे ऊंचा युद्ध से क्षेत्र माना जाता है। जो यह जम्मू कश्मीर में है सियाचिन, और यह सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र माना जाता है। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न इक्कीस प्रश्न है कि मशहूर गोलकुंडा किला किस राज्य में स्थित है? मशहूर गोलकुंडा किला जो है ये किस राज्य में है? तो कर्नाटक में हो जाएगा। किस राज्य में हो जाएगा? तो ये कर्नाटक में हो जाएगा। आगे देखिए प्रश्न बाईस पे, बाईस प्रश्न है कि कामसूत्र के लेखक कौन है? तो कामसूत्र के लेखक तो पता होगा वात्स्यायन। कामसूत्र के लेखक वात्स्यायन है। इनके द्वारा ये जो पुस्तक लिखी गई है कामसूत्र वात्स्यायन के द्वारा गुप्त काल में लिखी गई है। किस काल में लिखी गई है इस पुस्तक को? तो इस पुस्तक को दोस्तों गुप्त काल में लिखी गई है। ओके, याद रखिएगा आप लोग। आगे देखिए प्रश्न तेईस नंबर प्रश्न है कि कृत्रिम चीन हाउस के शीशे होते हैं। कृत्रिम चीन हाउस के, माफ कीजिए ग्रीन हाउस कर लीजिएगा, वहीं तक कह रहे हैं कि चीन हाउस कहाँ से आ गया। कृत्रिम ग्रीन हाउस के शीशे डैश होते हैं, यहाँ पे डैश होते हैं, तो ध्यान में रखिएगा यह जो होते हैं दोस्तों आवक सौर विकिरण के लिए पारदर्शी किंतु निर्गामी अवरक्त विकिरण के लिए अपारदर्शी होते हैं। ये जो कृत्रिम ग्रीन हाउस के शीशे लगे होते हैं, जो बाहर से सौर विकिरण आ रहे हैं वह पारदर्शी होगा, किंतु अंदर से अवर-, अवरक्त विकिरण के लिए अपारदर्शी होती है। मतलब कहने का मतलब है कि आप अंदर है तो बाहर से किसी भी वस्तु को देख सकते हैं, लेकिन बाहर से जो किरणें आ रही है वह अंदर नहीं जा सकती है। ठीक है, चौबीस नंबर प्रश्न है कि एक रुपए मूल्य से ऊपर के बैंक, एक रुपए मूल्य से ऊपर के बैंक नोट जो है किसके द्वारा जारी किए जाते हैं? तो ये भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी किए जाते हैं। किसके द्वारा? तो भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी किए जाते हैं। ठीक है, आरबीआई इसको जा-, जारी करता है। ओके, आगे देखते, देख लीजिए प्रश्न कार्य के साथ, यहाँ पे जो अब आगे दिया है कार्य के साथ लेंथ टूल को एलाइन करने के लिए किस गेज का प्रयोग किया जाता है? तो सेंटर गेज का प्रयोग किया जाता है। किस गेज का प्रयोग किया जाता है? सेंटर गेज का। छब्बीस नंबर जो प्रश्न है कि Norman, Norman Ernest Borlaug, Norman Ernest Borlaug, ठीक है, जो विश्व में हरित क्रांति का पिता माना जाता है, हरित क्रांति के पिता बोरलॉग को माना जाता है। ये किस देश के रहने वाले थे? ये संयुक्त राज्य अमेरिका के रहने वाले थे। किस देश के? तो संयुक्त राज्य अमेरिका के रहने वाले थे। सत्ताईस प्रश्न है कि मानव शरीर में रक्त के परिसंचरण, रक्त के परिसंचरण की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? माफ कीजिएगा दोस्तों, रक्त के परिसंचरण की खोज न को है तो रक्त के परिसंचरण की खोज विलियम हार्वे भी होना चाहिए, विलियम हार्वे के द्वारा किया गया था। ठीक है, माफ कीजिएगा, हम एडवर्ड जेनर के चेचक की खोज किए थे तो विलियम हार्वे याद कीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए अट्ठाईस नंबर को ध्यान से देखिएगा। अट्ठाईस नंबर जो प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र के मामले में सबसे छोटा राज्य है? तो गोवा जो हो जाएगा यह सबसे छोटा राज्य हो जाएगा। किस मामले में? तो छोटा राज्य है, क्षेत्र है। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न, यहाँ पे जो उनतीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से वाटर कूल्ड इंजन कौन होता है? तो water cooled engine four stroke engine होता है। कौन सा इंजन होता है? फोर स्ट्रोक इंजन जो है वाटर कूल्ड इंजन कहलाता है। आगे देखिए प्रश्न, अगला प्रश्न है कि कौन सी निष्क्रिय गैस फिलामेंट लैंप में भरी होती है? तो नाइट्रोजन तथा आर्गन होता है। नाइट्रोजन तथा आर्गन जो ये गैस है ये फिलामेंट मतलब फिलामेंट लैंप में भरी हुई होती है। ओके, तो ध्यान में जरूर रखिएगा। आगे देखते हैं प्रश्न हम लोग।
आगे देखिए प्रश्न आगे अच्छा सा इकतीस नंबर का है प्रश्न कि द्रव की बूंद गोलाकार बन जाती है, क्यों गोलाकार बन जाती है? क्योंकि किसी निर्धारित आयतन के लिए गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठ क्षेत्रफल होता है वह न्यूनतम होता है, इसी के वजह से द्रव की बूंद होती है वह गोलाकार बन जाती है। आगे देखिए प्रश्न तिरानवे, अब माफ कीजिए बत्तीस नंबर का है कि कोहरे में, मतलब कोहरे में, कोहरे का लीजिएगा, कोहरे में फोटोग्राफ लेते समय साधारण दृश्य प्रकाश की अपेक्षा अवरक्त विकिरण को क्यों पसंद किया जाता है? क्योंकि वह कम फैलती है, क्योंकि वह कम फैलती है, इसी के वजह से उसको पसंद किया जाता है। तैंतीस देखिए थोड़ा सा लंबा लंबा क्वेश्चन है। तैंतीस करे कि एक बांध की दीवार, एक बांध की दीवार सबसे ऊपरी भाग की अपेक्षा सबसे निचली भाग पर अधिक मोटी बनाई जाती है। मतलब जो बांध, जैसे मान लीजिए इधर से पानी इस तरह जा जाए, ठीक है, तो हमने यहाँ पे बीच में बांध बना दिया, तो बीच में बना दी तो जो ऊपर वाला जो भाग हो गया इसको पतला रखेंगे, लेकिन जो निचला वाला जो भाग होगा यहाँ से दीवार का, इसको हम पूरा मोटा बनाएंगे। ऐसा किस लिए बनाएंगे, यही पूछा जा रहा है। ऐसा इसलिए बनाएंगे क्योंकि दीवार की गहराई के साथ बढ़ता है, दीवार की जो गहराई है इसके साथ बढ़ेगा, ठीक है, तो यहाँ पे सही होगा सी ऑप्शन। आगे देखिए प्रश्न हम लोग देखते हैं चौंतीस नंबर प्रश्न है कि K M N O four, K M N O four का प्रयोग किया जाता है। तो के M A, K M N O four का जो प्रयोग होता है वो रोगाणुनाशी के रूप में किया जाता है। किस रूप में? तो रोगाणुनाशी के रूप में के एम एन ओ फोर का प्रयोग किया जाता है। इसे ध्यान में रखिएगा, अच्छा चीज आप लोगों को हम बताए हैं, ठीक है। आगे चलते हैं प्रश्न अगला देख लीजिए प्रश्न, पोटेशियम परमैंगनेट होता है ना, इसका रासायनिक सूत्र, हाँ पोटेशियम परमैंगनेट होता है। आगे देखिए प्रश्न पैंतीस है कि पायराइट अयस्क को जलाने से मिलती है। तो पायराइट अयस्क को जलाने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। कौन सी गैस निकलती है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न छत्तीस नंबर है, पेट्रोल को स्फोटक रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए निम्न में से किसे इस्तेमाल किया जाता है? तो इसमें से इस्तेमाल किया जाता है टेट्रा एथिल सीसा का इस्तेमाल किया जाता है। किसका? टेट्रा एथिल सीसा का इस्तेमाल किया जाता है। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि शहद कैसे बनाया जाता है? जो शहद कैसे बनाया जाता है तो पुष्पों से एकत्र किए गए मकर, मकरंद पर कर्मी मधुमक्खियों के पाचक रसों की क्रिया द्वारा जो है शहद बनाया जाता है, जिसको मध कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मध कहा जाता है। अड़तीस नंबर देखिए प्रश्न करें कि भ्रूण, भ्रूण परीक्षण पर कानूनी प्रतिबंध लगाया गया है, क्यों लगाया गया है भ्रूण परीक्षण पर? क्योंकि इसका प्रयोग जो है भ्रूण के लिंग के चुनाव के लिए किया जाता है। इसका प्रयोग जो है भ्रूण के लिंग के चुनाव के लिए किया जाता है, इसलिए इस पर कानूनी प्रतिबंध लगाया गया है। ओके, आगे देखिए प्रश्न उनतालीस प्रश्न है कि त्वचा प्रबाल, त्वचा प्रबाल होता क्या है? बहुत अच्छा सा प्रश्न है। तो ये त्वचा, त्वचा जो प्रबाल है यह मूलतः अधिचर्मी होते हैं और मृत कोशिकाओं से बने होते हैं। यह मूलतः अधिचर्मी होते हैं और ये किससे बने होते हैं?
ध्यान में रखिएगा। तो ये जो होते हैं मृत मतलब मरी हुई जो कोशिकाएं होती है उससे मिलकर बने होते हैं। आगे देखिए प्रश्न, हम लोग 40 नंबर प्रश्न देखते हैं। बहुत अच्छा सा प्रश्न यहाँ पे आ गया, कह रहा है कि 10 डाउनिंग स्ट्रीट क्या है? तो ये जो है 10 डाउनिंग स्ट्रीट जो है ये इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का रहने का निवास स्थान है, 10 डाउनिंग स्ट्रीट। अगला प्रश्न है 41 की प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसका मात्रक है? तो खगोलीय दूरी याद कीजिएगा, खगोलीय दूरी का मात्रक हो जाएगा प्रकाश वर्ष। 42 नंबर प्रश्न है कि ट्राई नाइट्रोटोलिन, ट्राई नाइट्रोटोलिन T N T N T का विस्फोटक निम्नलिखित में से किसके मिश्रण द्वारा किया जाता है? तो अमोनियम नाइट्राइट याद कीजिएगा, डी ऑप्शन को याद कीजिएगा, अमोनियम नाइट्राइट। आगे देखिए प्रश्न तैतालीस, तैतालीस प्रश्न है कि लोसांग, देखिए बहुत अच्छा सा प्रश्न है, लोसांग एक उत्सव है, ये मनाया जाता है। लोसांग कहाँ पे मनाया जाता है? तो ताइवान में मनाया जाता है। कहाँ पे? तो ताइवान कीजिएगा सही, डी ऑप्शन को टिक करेंगे। आगे देखिए प्रश्न 44 नंबर प्रश्न है कि पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो जो पुलित्जर पुरस्कार जो होता है वह पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। इस पर यहाँ पे बी ऑप्शन को क्या करेंगे? टिक करेंगे। 45 देखिए प्रश्न, 45 नंबर प्रश्न है कि पानी से लोहा तथा मैंगनीज किस प्रक्रिया से हटाया जा सकता है, मतलब दोनों को अलग किया जा सकता है। तो हवा का जो मिश्रण होगा, वायु मिश्रण, इसके माध्यम से हम लोग इसको अलग कर सकते हैं। 46 प्रश्न है कि गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है, गैल्वेनोमीटर का उपयोग किया जाता है क्योंकि इसका प्रयोग जो है विद्युत धारा ज्ञात करने के लिए गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। ओके, 47 देखिए प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन एक तत्व है? तो ये इसमें से पारा जो हो जाएगा ये एक तत्व हो जाएगा। पारा क्या है? एक प्रकार का तत्व है। 48 देखिए कह रहे कि उत्प्रेरक एक पदार्थ है जो अभिक्रिया की दर को बदलता है। देख, देख लीजिए यहाँ पे सी ऑप्शन दिया गया है, अभिक्रिया की दर को बदलता है, कौन सा? उत्प्रेरक बदलता है। और 49 नंबर जो प्रश्न है दोस्तों कि जल का हिमांक होता है जिसको फ्रीजिंग पॉइंट कहते हैं, तो 0 डिग्री सेल्सियस होता है, ये तो पता ही है आप लोग को। और देख लीजिए लास्ट नंबर प्रश्न है कि 50 के सिस्मोग्राफ, जरूर याद कीजिएगा, पता चल गया होगा सिस्मोग्राफ का उपयोग किस लिए किया जाता है, किसके मापने के लिए, जो भूकंप की झटका होता है उसका प्रयोग जो होता है सिस्मोग्राफ का प्रयोग किया जाता है इसको मापने के लिए। ठीक है, तो 50 प्रश्न हम लोग किए। कैसा लगा क्लास आप लोगों को जरूर कमेंट करके बताइएगा और जितना हो सके आप लोग इस वीडियो को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही धमाकेदार प्रश्नों के साथ जो आपके लिए हमेशा हेल्पफुल रहेगा हर एक बिहार शिक्षक एग्जाम के लिए। ओके।